prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुंबई के Mankhurd में मामूली सी विवाद की वजह से सीक कबाब बनाने वाले सरिये से एक युवक जिसका नाम है अकबर अली, इस पर वार कर दिया गया और इसकी जान चली गई। पुलिस ने इस मामले में 3 आरोपियों को पकड़ने का दावा भी किया है। दरअसल सोमवार की रात में हुई इस घटना से Mankhurd के मंडाला इलाके में सनसनी फैल गई। जानकारी के मुताबिक मृतक अकबर अली उर्फ यूसुफ पठान ने इलाके में ही मौजूद जैनुल अब्दुल कदीर अंसारी 25 वर्षीय की अक्का नामक मोबाइल रिपेयरिंग की दुकान है और यहां पर मृतक अकबर अली ने मोबाइल रिपेयरिंग करने के लिए दिया था और बताया जा रहा है कि मोबाइल ठीक से रिपेयर नहीं हुआ था, जिसकी शिकायत लेकर अकबर अली जैनुल की दुकान पर पहुंचा और इस दौरान जैनुल का भाई अहमद अब्दुल कदीर अंसारी 21 वर्षीय और सरफराज हुसैन भी वहां पर पहुंच गए थे। तभी मोबाइल रिपेयर को लेकर अकबर और जैनुल के बीच में विवाद हो गया। ये विवाद इतना बढ़ गया कि इन लोगों में से जैनुल और उसके भाई ने पास में ही रखी सीक कबाब की सरिये से अकबर पर वार कर दिया। तत्काल अकबर को अस्पताल पहुंचाया गया, मगर बताया जा रहा है कि डॉक्टरों ने अकबर को मृत घोषित कर दिया और इसकी सूचना पुलिस को भी दी गई। वहीं पुलिस ने अकबर की जान लेने के आरोप में 3 आरोपी जैनुल अंसारी, अहमद अंसारी और सरफराज अंसारी को गिरफ्तार करने का दावा किया है। इन पर 302, 323 और 34 के तहत मामला भी दर्ज किया गया है। पुलिस ने इस पूरे मामले की जांच पड़ताल आगे और करने की बात कही है और ये भी कहा है कि इस पूरे केस में और भी आगे गिरफ्तारी हो सकती है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.